गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरे इस चैनल एग्ज़ाम फर्स्ट एकेडमी में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Himalayan Serow, जो कि लेटेस्ट current affairs है, इसके बारे में डिस्कस करूंगा कि Himalayan Serow कैसा होता है, किस तरह का दिखता है और कहाँ ये पाया गया है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी तरह की कोई क्यूरी है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझसे व्हाट्सअप नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं Himalayan Serow के बारे में, जानते हैं क्या होता है। तो ये आप इमेज जो देख रहे हैं ये Himalayan Serow की इमेज है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं ना, ये Himalayan Serow की इमेज है, ये इमेज, ठीक है। अब हिमालयन जो सैरो है ये अभी न्यूज़ में क्या था, इसमें न्यूज़ में था कि Himalayan Serow जो है वो अभी स्पॉट किया गया है, पाया गया है, देखा गया है मानस टाइगर रिजर्व में, ठीक है। मानस टाइगर रिजर्व है, वहाँ पर Himalayan Serow को स्पॉट किया गया, वहाँ देखा गया। अब ये जो मानस टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पर पड़ता है? ये पड़ता है असम में, ठीक है। तो आप जानते हैं कि असम जो है नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है असम। वहाँ पर एक रिजर्व है, टाइगर रिजर्व है, जिसका नाम है मानस टाइगर रिजर्व। वहाँ पर ही ये Himalayan Serow को देखा गया। अब Himalayan Serow जो है ये किसकी तरह ये दिख रहा है, ये आप देख रहे हैं ना, भेड़ बकरी की तरह दिख रहा है, तो मतलब कि ये एक गोट्स की तरह दिख रहा है, ठीक है। अब ये हिमालयन मैमल होता है, ये जो सैरो है ये मैमल है, M A double M L, mammal. Mammal का मतलब ये होता है स्तनधारी, स्तनधारी, ये एक स्तनधारी जानवर है, ठीक है। तो जो इस हिमालयन स्पैरो, जो Himalayan Serow है ये एक स्तनधारी जानवर है, तो ये भी आप याद रखिएगा, ये एक मैमल है, ठीक है। ये आप देख भी रहे हैं, सींग है, थोड़ा सा जो गोट्स है या बकरी है उसकी तरह ये आपको दिख भी रहा होगा, ठीक है। और ये जो मैमल है ये जो समुद्र तट है, जो समुद्र का लेवल होता है उससे लगभग 2000 से 4000 मीटर ऊपर पाया जाता है। कहने का मतलब है कि ये कहीं ना कहीं 2000 से 4000 मीटर ऊपर का मतलब है ये हिमालयन रेंज में पाया जाता है, जहाँ पर ठंड काफ़ी पड़ती है, ठीक है। तो ये आपको याद रहेगा। तो जो ये मैमल है जो पाया जाता है 2000 से 4000 मीटर एबव सी लेवल, तो ये एक हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, प्रोटेक्शन एक्ट। और ये एक्ट कब बनाया गया था? ये बनाया गया था 1972 में। तो जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है वो 1972 में बनाया गया था। यहाँ पर देखिए आप, ठीक है। तो इस एक्ट के अंतर्गत क्या किया जाता था कि जो भी जो जानवर हैं, जो जीव हैं, जो खतरे में होते हैं, जिनका अस्तित्व खतरे में होता है, उनको बचाने के लिए ही ये एक्ट काम करता है। तो ये गवर्नमेंट के द्वारा बनाया गया था एक्ट। तो इसके शेड्यूल वन में, एक्ट के शेड्यूल वन में इस मैमल को रखा गया है, सैरो को रखा गया है। किसके अंतर्गत? Schedule one wild life protection act 1972 के अंतर्गत, ठीक है। इसी तरह से ये तो हो गया है इंडियन जो आ, कानून है, इंडियन का जो एक्ट है इंडिया का, उसके अंतर्गत इसको कहाँ पर रखा गया। एक ऑर्गेनाइजेशन है आईयूसीएन, आईयूसीएन, इसका फुल फॉर्म है International Union for Conservation of Nature, ठीक है। ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंतर्गत इसको वैनरेबल स्टेटस दिया गया है। वैनरेबल स्टेटस का क्या मतलब होता है? संकटाग्रस्त, ठीक है। तो तो जो ये इसको जो है वैनरेबल स्टेटस दिया गया है किसके द्वारा? आईयूसीएन के द्वारा। ये आईयूसीएन जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके द्वारा वैनरेबल कंडीशन पे इसको रखा गया, जिसका मतलब होता है संकटाग्रस्त। मतलब कि अगर इसको नहीं बचाया गया, इस सैरो को नहीं बचाया गया, तो ये इसका अस्तित्व खत्म हो सकता है, ठीक है। आप समझ गए कि Himalayan Serow जो है वो कहाँ पाया गया है? वो मानस टाइगर रिजर्व में पाया गया है जो कि असम में है। असम आपका नॉर्थ ईस्ट स्टेट है। और ये जो मैमल है, जो सैरो मैमल है, ये समुद्र तट से 2000 से 4000 मीटर ऊपर पाया गया है, ऊपर स्पॉट किया गया है, देखा गया है। और ये इसका मतलब है कि ये कहीं ना कहीं विंटर एरिया में रहता है, ठंडी जगह पर रहता है। और इंडिया का जो एक्ट है एक, जो जिससे कि जानवरों को बचाने में सहायता मिलती है, उनके अस्तित्व को बचाने में, वो एक्ट है wild life protection act 1972। Actual में ये जो एक्ट है वो उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, इसीलिए इसको बोला जाता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। इसके अंतर्गत इस मैमल को शेड्यूल वन में रखा गया है और एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है आईयूसीएन, उसने इसको वैनरेबल रेड, रेड लिस्ट बनाती है ये, तो उसमें इसने वैनरेबल स्टेटस दे रखा है इस सैरो को, ठीक है। आगे डिस्कस करते हैं कि जब ये IUCN है तो ये IUCN एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, तो वो है क्या, तो उसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। तो ये जो IUCN है इसका फुल फॉर्म है international, international union, U for union, union, C का मतलब है यहाँ पर कंजर्वेशन, कंजर्वेशन, ठीक है, और एन का मतलब है नेचर। ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि IUCN में, अ, यू का क्या मतलब है, तो यूनियन होता है, आई का मतलब होता है इंटरनेशनल, ठीक है। तो ये इसका फुल फॉर्म है। जो IUCN है ये क्या करती है, मैंने पहले भी कहा कि जो, अ, संकटाग्रस्त जो जीव हैं, जो जीवों का अस्तित्व खतरे में है, उनको बचाने का काम करती है, उनके लिए उनके हिसाब से उनका एनालिसिस करती है। देखिए ये क्या करती है, डाटा गैदर करती है, गा-, डाटा को कलेक्ट करती है। डाटा को कैसे कलेक्ट करते हैं ये, तो ये जितने भी जीव हैं जो कि संकट है, जिनका अस्तित्व खत्म होता जा रहा है, तो उनके डाटा को ये गैदर करते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है उनका एनालिसिस फिर करते हैं, डाटा को गैदर करके एनालिसिस करते हैं, तभी तो बता पाएंगे कि ये संकट में है कि नहीं है, ठीक है। फिर तीसरी चीज़ ये करते हैं कि अब एनालिसिस कर रहे हैं तो रिसर्च भी कर रहे हैं उसके बारे में, ठीक है। तो इस तरह से होता है। फिर एजुकेशन भी देते हैं, लोगों को बताते हैं कि भाई आप इसको जानवर को ना मारें या उनकी हत्या ना करें, क्योंकि इसके बाद ये बचेंगे नहीं, ठीक है। तो ये इस तरीके का काम करते हैं, क्योंकि अगर जानवर कोई भी ख़त्म होता जाएगा तो कहीं ना कहीं इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी नहीं रह जाएगी। क्या है? इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी नहीं रह जाएगी। तो जो IUCN है इसका मोटो क्या है, unite for life and livelihood, ठीक है। इसको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा चुका है आपके। ये फाउंड कब हुआ था? ये हुआ था फाइव अक्टूबर, पाँच अक्टूबर को 1948, ठीक है, 5 अक्टूबर 1948 को हुआ था इसका फाउंडेशन। और ये लगभग जब इंडिया आज़ाद हुआ था 1947, उसके बाद ही ये ऑर्गेनाइजेशन बना है। मैंने आपको पहले भी बताया कि ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि इसमें लिखा ही हुआ है, पहले ही इंटरनेशनल लिखा हुआ है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आपको फुल फॉर्म इसका पता है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी।
इसका फोकस मैंने आपको बता दिया, कंजर्वेशन करना, कंजर्वेशन किसका, जीव जंतु नेचर का, और बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करना। जो IUCN है इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है, स्विट्ज़रलैंड, वहाँ पर एक जगह है ग्लैंड, वहाँ पर ये जो है ऑर्गेनाइजेशन स्थित है। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग समझ गए। फिर अब आगे डिस्कस ये करते हैं कि जब आ, ये जो शैरो है जो ये पाया गया था, तो उसमें IUCN के बारे में तो हम लोगों ने समझ लिया, ठीक है, बट अभी हमने मानस जो है ये कहाँ पर पाया गया था, ये पाया गया था मानस टाइगर रिजर्व में। तो अब हम थोड़ा सा मानस टाइगर रिजर्व के बारे में भी समझने की कोशिश करते हैं। तो जो मानस टाइगर रिजर्व है इस या Manas National Park है, ये मैंने आपको बताया कि ये असम में, ये असम में है, ठीक है। और असम कहाँ पर है, असम और असम का बॉर्डर जो है, असम का बॉर्डर जो है वो भूटान से लगता है। किससे लगता है, भूटान से लगता है। देखिए ये जो एरिया है, ये जो एरिया है यहाँ पर, ये भूटान है, ठीक है। ये देखिए जहाँ पर मैं मैप में आपको दिखा रहा हूँ, ये भूटान है। और ये जो एरिया है, ये एरिया, ये असम है, ठीक है, ये असम है, ठीक। और जो भूटान है वो एक कंट्री है जो कि इंडिया के असम से बॉर्डर शेयर करती है। और इसी बीच में ये जो लाल स्टार बना हुआ है यही Manas National Park है, Manas National Park, ठीक है, याद रहेगा आपको। तो जो भूटान और असम के बीच की जो बाउंड्री है, जहां पर इन दोनों की बाउंड्री जुड़ती है, वहीं पर Manas National Park है। और आप जानते हैं कि ये जो भारत के उत्तर में जितना भी ये एरिया है कॉर्नर का, ये हिमालयन रेंज है, तो ये कहीं ना कहीं ये हिमालय के आस हिली एरिया में पाया जाता है। तो इससे आप बता सकते हैं, अगर आपको ये पता है कि ये जो जानवर है, ये जो मैमल है आपकी, ये Manas National Park में है, तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाता है कि ये हिमालयन रेंज में है। दूसरी चीज़ कि आपको ये पता चल जाएगा या तो ये कहाँ पर है, असम में है, और असम जो है वो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है भारत का, ठीक है। और भूटान और असम की सीमा यहाँ पर मिलती है, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको, ठीक। जो ये नेशनल पार्क है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ना, hill of the Bhutan and Himalayas, ठीक है। यहाँ पर जो रेंज है वो हिमालयाज है, ठीक है, जो असम में है और भूटान में है। ये हिमालय तो बहुत बड़ा रीजन है जो असम और भूटान के बीच में फैला हुआ है, ठीक है। और जो Manas National Park था ये फर्स्ट टाइगर रिजर्व है, फर्स्ट टाइगर रिजर्व, ठीक है, जो टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत आया था। एक टाइगर प्रोजेक्ट भी चला था जिसको बोलते हैं प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है, ये चला था 1973 में। प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में चला था और इसमें इसको इसलिए चलाया गया था कि जो भारत में जितने भी टाइगर हैं उनको बचाया जा सके। तो उस उस बिंदु पे इन्होंने पहली जो टाइगर रिजर्व बनाया था, जिसको आ, कहा गया था कि ये पहला टाइगर रिजर्व है, तो उसका नाम था मानस टाइगर रिजर्व। तो मानस टाइगर रिजर्व पहला टाइगर रिजर्व था जो कि टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आता है, ठीक है, याद रहेगा आपको। और मैंने बताया कि जो ये इसमें मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, तो इसको जो है यूनेस्को ने, U N E S C O, UNESCO ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर रखा है, वर्ल्ड हेरिटेज, ठीक है, साइट, वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर रखा है मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को। अब इस अभी यूनेस्को के बारे में भी हम मैं आगे आपको बताता हूँ, लेकिन जो यूनेस्को है, आप समझिए कि यूनेस्को का काम क्या है। यूनेस्को का काम जो है कि वो जो टाइगर रिजर्व है या सेंचुरी है या किसी भी तरह की पुरानी जो सभ्यताएँ हैं उसको कंजर्व करना, उनको मेंटेन करना, उसके लिए यूनेस्को पैसे भी देता है, ठीक है। और जो मानस टाइगर रिजर्व है ये एक तरह का बायोस्फीयर रिजर्व का भी इसको दर्जा दिया गया है। तो याद रखिएगा कि जो 1989 में मानस जो टाइगर नेशनल पार्क है इसको बायोस्फीयर रिजर्व भी बना दिया गया था और 1985 में जो है वो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे दिया था। अब बात आती है कि यार ये यूनेस्को कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है भाई जो ये सब करता है, तो इसके बारे में भी थोड़ा बहुत हम लोग जान लेते हैं कि क्या होता है यूनेस्को, ठीक है। तो आते हैं यूनेस्को में। तो जो यूनेस्को है इसका फुल फॉर्म क्या है? यू का मतलब होता है यूनाइटेड, ठीक है, एन का मतलब है नेशन, यूनाइटेड नेशन, ई का मतलब यहाँ पर है एजुकेशन, एजुकेशन। ये सब कुछ एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि यूनेस्को में ई का क्या मतलब था, ठीक है, तो याद रखिएगा इसको। और एस का मतलब है साइंटिफिक, साइंटिफिक, ठीक है, और सी का मतलब है यहाँ पर कल्चर या cultural, and O means organisation, ठीक है, तो इसके नाम से ही पता चल रहा है ये क्या करता है। एजुकेशन देता होगा पहली चीज, साइंटिफिक रिसर्च करता होगा, ठीक है, कल्चर को कंजर्व करता होगा। ऐसा ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। और ये किसका ऑर्गेनाइजेशन है? यूनाइटेड नेशन का ऑर्गेनाइजेशन। देखिए इसके नाम से ही बहुत कुछ समझ में आ रहा है। ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझ गए कि ये किसी भी कल्चरल जगह को ये उसके बारे में लोगों के बीच में एजुकेशन फैलाता है, उसकी साइंटिफिक रिसर्च के बारे में बताता है और उस कल्चरल एरिया को कंजर्व करता है। ठीक है, यूनाइटेड नेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है, यूनेस्को जो है, ये हेडक्वार्टर इसका जो है वो फ्रांस में है। कहाँ पर है? फ्रांस। फ्रांस में कहाँ? पेरिस। ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा चुका है एग्जाम में कि यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो फ्रांस के पेरिस में है। फिर अब हम बात करते हैं कि इसका जो फाउंडेशन जो हुआ था, फाउंड हुआ था, वो लंदन में हुआ था। ठीक है, कब हुआ था? 1945 में। मतलब भारत जो है 1947 में आज़ाद हुआ था, उसके दो साल पहले ये 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को बना था। ठीक है, याद रखेंगे इसको। और इसका फॉर्मेशन का आप, आप जान ही गए हैं कि लगभग 70-75 साल हो चुके हैं। जब इसके फाउंडर हुआ था तो उस समय जब फाउंड हुआ था, जब ये बना था, तो उस समय पर कौन-कौन से इसको बनाने के लिए देश आए थे? तो एक था यूनाइटेड स्टेट, यूएस, ठीक है, France, China, okay, and Mexico, तुर्की, ठीक है, ब्राजील, कनाडा, इजिप्ट, यूके और भी ऐसी बहुत सारी कंट्रीज। ठीक है, तो ये कंट्रीज फाउंडर कंट्रीज मानी जाती हैं यूनेस्को के लिए, इन्होंने ही मिलके इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया था। अब जो ये यूनेस्को है तो इसमें सबसे ज़्यादा, ये मैं 2020 का डाटा उठा रहा हूँ, तो उस समय पर, अब ये आप देख लीजिएगा कि 2021 में कुछ अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ अभी नहीं पता। तो जो इटली है, इटली में सबसे ज़्यादा साइट्स हैं 55, 55 साइट्स। इसी तरीके से चाइना में भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है वो 55 है। उसके बाद तीसरे नंबर पे आता है स्पेन, ठीक है, देन जर्मनी 46 साइट्स, फ्रांस 45 साइट्स, और जो इंडिया है इसकी 38 साइट्स हैं, याद रखिएगा। तो इंडिया जो है 6 पोजीशन पे है, सिक्स पोजीशन पे है, सिक्स पोजीशन पे है इंडिया, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट की रेफरेंस में। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, मुझे ऐसा लगता है। तो मैंने आपको आज ये बताया कि हाँ, सैरो क्या है, इसके बारे में बताया कि सैरो जो है वो मानस टाइगर, हम रि-, रिवीजन कर लेते हैं अभी एक बार, बस फिर आगे बढ़ते हैं। तो जो Himalayan Serow है उसके बारे में जान लेते हैं। तो Himalayan Serow है ये मानस टाइगर रिजर्व में पाया गया है, असम में पाया गया है, असम में, और ये लगभग समुद्र तट से 2000 से 4000 मीटर ऊपर पाया गया है। ये शेड्यूल वन में है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक्ट 1972 के तहत, और आईयूसीएन ने भी इसको वेनरेबल स्टेटस में रखा हुआ है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि आईयूसीएन की, तो आईयूसीएन के बारे में, तो आईयूसीएन जो है International Union of Conservation of Nature and Natural Resources बोला जाता है इसे। इसका मोटो है United of Life and Livelihood. Found हुआ था आईयूसीएन 5 अक्टूबर 1948 को, इसको याद रखिएगा। और ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। आईयूसीएन का काम क्या है, ये Nature को कंजर्व रखता है और बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करने की कोशिश करता है। इसका हेडक्वार्टर जो है स्विट्ज़रलैंड ग्लैंड में स्थित है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं तो कहते हैं जो Manas National Park है वो हमारा भूटान और असम के बीच में जो बॉर्डर है वहाँ पर पड़ता है। ये एक हिमालयन रेंज में पड़ता है। टाइगर रिजर्व जो प्रोजेक्ट टाइगर था उसके तहत ये पहला national park, tiger national park माना गया था इसको। और मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है यहाँ पर, और ये यूनेस्को वर्ल्ड, यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसका नाम है। और ये एक 1989 में इसको बायोडाइवर्स रिजर्व भी इसको बना दिया गया था, ठीक है। और यूनेस्को के बारे में भी जान लेते हैं थोड़ा सा, तो जो मैंने आपसे रिवीजन करना है, तो यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है आप याद रखिए कि पेरिस फ्रांस में है, और इसके फाउंडर यूके था जो कि 16 नवंबर 1945 में इसको फाउंड किया गया था। और इसके डायरेक्टर अभी जो हैं वो हैं ऑन्ड्रे एजोले। एंड ये जब बना तो उसके समय काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ जो थी वो इसको बनाने में साथ दिया था। इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन, तभी यूएन का मतलब होता है यूनाइटेड नेशन, ठीक है।
ये आपका, अ, एजुकेशन देता है लोगों के बीच में, वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में, साइंस के बारे में बात करता है, उसके कल्चर को कंजर्व रखने की कोशिश करता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हम नेक्स्ट लेक्चर में एक नए सब्जेक्ट के साथ मैं आपके सामने प्रेजेंट होऊंगा। और मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अगर आप डिफरेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इम्पॉर्टेंट होंगे। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।